साहित्य की तरह सिनेमा भी समाज का दर्पण होती है। एक तरफ समाज में आसपास हमारे जो हो रहा होता है उसका कटु सत्य हमारे सामने लाती हैं, तो दूसरी तरफ हमारी जिंदगी की परेशानियों को प्यार और हंसी का हथियार बनाकर किस तरह से झेलना है, जीतना है, ये भी सिखाती हैं। और हिंदी फिल्म इंडस्ट्री की दो ऐसी हस्तियां आज हमारे साथ हैं जो इन दोनों पहलुओं को बाखूबी दर्शाती रही हैं अपने निर्देशन और अपनी एक्टिंग के जरिए। मैं बात कर रही हूं national award winner, producer, director, screen writer mister Prakash Jha, जिन्हें कंट्रोवर्सीज फेवरेट चाइल्ड भी कहा जाता है, और परफेक्ट कॉमिक टाइमिंग वाले हर फन मौला एक्टर अरशद वारसी का। तो दोनों का ही पंजाब केसरी और navodaya times के इस खास शो में हम बहुत बहुत स्वागत करते हैं।
Prakash Jha आपसे मिलकर बड़ा अच्छा लगा।
Thank you Arshad Warsi, आप बहुत अच्छी एक्टिंग करते हो।
जी।
मेरी टाइमिंग आपने देखी नहीं सर।
तो अब ये ओपनिंग से ही आपको पता चल गया होगा कि हम बात कॉमेडी की करने वाले हैं और कॉमेडी किस तरह से दोनों की रग रग में बसी है ये तो बताने की जरूरत है ही नहीं। अब शुरुआत करते हैं फ्रॉड सैया से। तो फ्रॉड सैया आप बने हैं और आपने इन्हें फ्रॉड सैया बनाया है।
नहीं, मैं तो फ्रॉड बना हूँ, मतलब मेरे साथ फ्रॉड हुआ है।
आप फ्रॉड बने? वो कैसे?
अब ये फिल्म जो बनाई, जिन लोगों ने इस फिल्म का प्रपोजल बनाया, जिन लोगों ने इनको कास्ट किया, जिन लोगों ने इस फिल्म को यहाँ तक पहुँचाया, अब मेरे साथ फ्रॉड हुआ होगा तभी ऐसा हुआ होगा ना। पता भी नहीं चला मुझे और ये फिल्म बन भी गई।
और पता भी नहीं चला। और अरशद, आप क्या कहेंगे, कॉन मैन की आप भूमिका प्ले कर रहे हैं, आपने बहुत सारे कॉमेडी रोल्स किए हैं, तो ये उससे डिफरेंट था, इजी था, डिफिकल्ट?
डिफरेंट डेफिनेटली था, क्योंकि uh, कई वजह है। एक तो I think यही है कि ये Prakash Jha के ऑफिस से आती है ये फिल्म, तो uh, एक एक इनहेरेंट क्रेडिबिलिटी आ जाती है फिल्म के अंदर, uh, क्योंकि प्रकाश जी जिस तरह की फिल्म बनाते हैं वो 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 फिल्में नहीं है जो सिर्फ बनने के लिए बनती है, वो वो इसलिए बनती हैं क्योंकि उनका एक रीज़न है बनने के लिए, and there is a value to it. तो जब ऐसा होता है ना, तो और है ना comedy coming from that banner, तो आपको इतना तो श्योर है कि ये आम कॉमेडी की तरह हो नहीं सकती, because एक एक अलग सोच, एक अलग दिमाग इसको आ, क्या कहते हैं, पास कर रहा है, एक्सेप्ट कर रहा है। तो that is the first criteria. And obviously कहानी सुनने के बाद भी मुझे इतनी अच्छी लगी कहानी, इतनी प्यारी लगी, क्योंकि आ, कोई भी चीज़ ज़बरदस्ती की जाए ना तो उसमें मज़ा नहीं आता, और इसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं जो ज़बरदस्ती की, एक अच्छी सी कहानी है।
ओके, जैसे अभी आपने कहा कि कॉमेडी अगर फोर्स्ड होती है स्पेशली तो वो पैलेटेबल नहीं होती है और गले से एकदम हलक से उतरती नहीं।
नहीं, वो अलग किस्म की होती है, <clears throat> वो अलग किस्म की होती है, वो एक अलग वर्ल्ड है उस कॉमेडी का, जो मैं पूरी तरह वाकिफ़ हूँ ये सब चीज़ों से।
अलग किस्म की।
और मैं जो इतने कॉमेडी करता हूँ और वेरियस जिनके सीरीज़ बन चुकी हैं, वो सारी कॉमेडियाँ भी अगर मैंने एक बार उनको एक्सेप्ट किया था करने के लिए फर्स्ट पार्ट ही, मुझे उस वक्त ये पता था कि ये अच्छी है, ये भले से आ, कुछ गिने चुने लोगों को लगेगा कि ये बफूनरी हो रही है, मुझे, मुझे मालूम था कि आम जनता को पसंद आएगी। तो हर, हर फिल्म की, हर कहानी की, हर कॉमेडी की एक, एक ज़बान होती है, एक मज़हब होता है। तो इसका भी कुछ ऐसा ही है। ये एक अलग जोन की कॉमेडी है जो मुझे अच्छी लगती है। जैसे मैंने कहा था कि प्रोमो में जो आप शॉर्ट्स देख रहे हैं, आ, वो मैं उस, वो सारा के साथ उसको पटाने की कोशिश कर रहा हूँ और वो अजीब गरीब लाइंस हैं। अगर वही सीन अगर आप म्यूट करके देखेंगे तो आपको लगेगा कोई सीरियस सीन चल रहा है। सो जो ट्रीटमेंट है वो बिल्कुल रियलिस्टिक है, बिल्कुल सीरियस है, बिल्कुल करेक्ट है। It is the characters और उनकी सेंसिबिलिटी जो है ना, वो आपको हंसने में मजबूर मजबूर करती है।
मतलब ये एलेबोरेट करूँ थोड़ा सा, जब मैंने पहली स्क्रिप्ट पहली बार पढ़ी तो ये ऐसे आदमी की कहानी थी जिसके बारे में मैं सुन चुका था कि भाई जिस छः सात शादियाँ करके कोई बंदा जो है वो कानपुर में पकड़ा गया था। लेकिन जब वो कहानी पूरी स्क्रिप्ट पढ़ी तो जिस तरह से लिखी थी कि ज़मीन की कहानी तो है ही, लेकिन आप अपने ज़िंदगी के हर चीज़ को नेगोशिएट करते हैं, अपनी इंटेलिजेंस से नेगोशिएट करते हैं कि अब ये मुश्किलात आ पड़ी ऐसे करें, ये आ, आ, प्यार करना है उसको ऐसे नेगोशिएट करें, कोई फूल देता है, कोई कुछ करता है, कोई चिट्ठी लिखता है, बट ये बंदा जो इस कहानी का भोला प्रसाद है, उसके नेगोशिएट करने की जो नेटिव इंटेलिजेंस है, जो जुगाड़ूपना है, वो ऐसा कमाल था कि मैं हैरान था कि भाई ऐसे कैसे कोई सोच सकता है, ऐसे कैसे कोई लिख सकता है, ये सिचुएशन हो कैसे सकती है।
बिल्कुल। दैट इज़ आई सी, मेरा है ना, मेरा मेरा मानना है कि स्पेशल इफेक्ट्स और एक्टिंग में कुछ ख़ास फ़र्क नहीं होता। अगर आपको स्पेशल इफेक्ट्स दिखाई दे रहा है तो वो एक ख़राब स्पेशल इफेक्ट है, अगर आपको एक्टिंग दिखाई दे रही है तो वो एक ख़राब एक्टिंग है। तो एक्टिंग भी वैसी होनी चाहिए जो आपको पता ना चले, और डायलॉग डिलीवरी भी वैसी होनी चाहिए। It should sound like a conversation. That's the fun when you have good actors. Saurabh के साथ काम करने में यही मज़ा आता है।
और आपकी तो ट्यूनिंग भी काफ़ी अच्छी है दोनों की।
हाँ, मेरी टीम सबके साथ ज़बरदस्त है।
ट्यूनिंग ही नहीं होती है, मतलब ये दोनों के बीच में कुछ लेना देना भी होता है, ऐसा नहीं होता है कि फ्री में हो जाता है, फ्री में हो जाता है।
<laughs> हाँ,
ये जब जब तक ये गुरु दक्षिणा नहीं देते हैं सौरभ ठीक से काम नहीं करते हैं।
अच्छा ये बात भी है।
और वो अब मतलब आप इसको छिपाइए मत इसको।
हाँ, वो मैं हर नहीं, मैं बिल्कुल मैं देते रहता हूँ उसको, इस तरह की बांटते रहता हूँ। जॉली में मैंने उसको एक सिगरेट केस दिया था और एक लाइटर दिया था, शायद उसके बाद मेरे साथ उसने अच्छी एक्टिंग की। इस फिल्म में मैंने उसको एक बड़े महंगे से जूते दिए गिफ्ट, शायद इसीलिए मेरे साथ अच्छी एक्टिंग कर रहा है।
बट uh, जैसे हम डिफरेंट जॉनर्स की बात करते हैं तो ऐसा कहा जाता है कि लोगों को रुलाना या प्यार का एहसास उनके अंदर जगाना वो फिर भी आसान है, लेकिन हंसाना एक ऐसा जॉनर है कॉमेडी जो बड़ा मुश्किल है, स्पेशली अगर वो फोर्स्ड हो जाए तो फूहड़ता की तरफ जाने लगती है। प्रकाश जी, आपकी जिस तरह की फिल्म लाइन रही है, आपने सोशियो पॉलिटिकल पॉलिटिकल फिल्म्स बनाई हैं, समाज में जो चल रहा है उसको दर्शाने वाली फिल्म्स बनाई हैं, अब कॉमेडी वाली फिल्म्स के साथ आपका नाम जुड़ा है, तो रीज़न सबसे बड़ा क्या रहा दैट आपने अपने आप को एसोसिएट किया?
थोड़ा समय आपको पीछे ले चलूं, ऐसा नहीं कि अब जुड़ा है नाम। सालों साल पहले, करीब करीब तीस साल पहले मैंने मुंगेरी लाल के हसीन सपने मैंने ही बनाए थे।
हसीन सपने टेलीविजन सीरीज जी।
जी। आम, कॉमिक फिल्में बनाता रहा हूँ। अभी हाल में क्रेजी कुकड़ फैमिली आई थी, दिल दोस्ती एटसेट्रा आई थी। ऐसा नहीं कि उसके साथ जुड़ा नहीं। और सबसे बड़ी बात आपको बता दूं कि जो जिन पॉलिटिकल फिल्मों की बात आप करती हैं, मुझे पॉलिटिक्स से ज़्यादा कॉमेडी कहीं और नज़र आती नहीं है।
वही सवाल आपने मुझसे शुरू में पूछा भी था
कि सबसे ज़्यादा कॉमेडी जो है वो पॉलिटिक्स में होती है और हमेशा से होती रही है, उसके बिना पॉलिटिक्स हो ही नहीं सकती। अजीब व गरीब भ्रांतियाँ, अजीब व गरीब बयान, अजीब व गरीब मान्यताएं वो हमारे पॉलिटिशियंस की, सो कॉल्ड पॉलिटिशियंस किया करते हैं। पूरा नीरस हो जाए, मतलब पॉलिटिक्स अनइंटरेस्टिंग हो जाए अगर कॉमेडी वहाँ से निकल जाए, है ना। <laughs> तो इसलिए कॉमेडी से काफ़ी गहरा रिश्ता है मेरा, कोई ऊपर का रिश्ता नहीं है।
ओके, अच्छा, इस फिल्म की हम बात करें, एक टैगलाइन है जो बड़ी फेमस हो रही है आपकी फिल्म की, तो उसके बारे में आप कुछ बताएंगे? ऐसा मुझे लगता है बहुत सारी लड़कियों ने या बीवियों ने कहा भी होगा ये, बट ये एक फिल्म की टैगलाइन ही बन जाना।
मैं मेरा कहना यह है कि हर मर्द कुत्ता नहीं होता। That is the reality.
वो नहीं, लेकिन कटा हुआ है उसमें।
हाँ, वो लिपस्टिक से काटा हुआ है किसी औरत ने, मेरी कोई एक बीवी ने काट दिया होगा।
प्यार से काटा हुआ है वो।
हाँ
वो, वो आपने जैसा कहा ठीक, हर, हर बीबी अपने मर्द को शायद ऐसा कहती है, लेकिन उसी लिए उसे प्यार से काटा हुआ है।
काटा।
लेकिन वो
मैं, पर मुझे लगता है कि वो हम लोग जैसे कहते हैं कि हर मर्द कुत्ता नहीं होता, लेकिन हम कुत्ते की ज़िंदगी ज़रूर जीते हैं, वो रियलिटी है।
अच्छा,
ये मुझे एक्सपीरियंस होता है घर में।
मतलब यहाँ विक्टिम।
कोई वैल्यू नहीं है मेरी। अच्छा। मेरे घर में दो कुत्ते हैं और मेरी हम एक ही जैसे हैं,
नहीं, बट मेरा देखिए, मेरा मानना है कुत्तों को जिस तरह से हम घर में रखते हैं, पालते हैं, उनकी सेवा करते हैं, मेरा कहने का मतलब यह है कि हर मर्द कुत्ता होने के लिए क्वालिफाई नहीं करता।
वो भी नहीं मिलता मुझे,
अच्छा अच्छा,
नहीं करता, उतनी अच्छी भी लाइफ नहीं मिलती।
<laughs> उतनी अच्छी लाइफ नहीं मिलती।
ओके, बट uh, इस फिल्म में ये टैगलाइन आप पे फिट हो, ऐसा आपने क्या किया है? मतलब uh, एक एक लाइन में अगर आप समझाएं कि भाई ऐसा क्यों?
अब इसमें ना बड़ा बड़ी डीप फिलोसफी एक्चुअली, हाँ। बहुत दूर है। सी, एक, एक है ना इस कैरेक्टर की एक फिलोसफी है, ओके, और एक, एक, एक थंब रूल के साथ वो जीता है। पहला तो ये कि उसने उसको बहुत पहले एहसास हो जाता है कि हिंदुस्तानी औरत जो है उसकी एक अलग खासियत है कि एक बार उसके मांग में सिंदूर आ जाए तो वो अपने पति के लिए कुछ भी कर सकती है। ये बंदा उस चीज़ का फ़ायदा उठाता है, एक तो वो है। आ, दूसरा इसका मानना है कि ये जो कर रहा है वो गलत नहीं कर रहा है, क्योंकि जिन जिन लड़कियों से शादी कर रहा है वो या तो डिवोर्सी हैं या किसी की शादी हो नहीं रही है या फिर कोई और वेरियस रीज़न है। तो ये उन लोगों को टारगेट करता है और एक्चुअली उन लोगों को खुश रखता है, ना उनको मारता है पीटता है, उनके साथ कुछ बदसलूकी नहीं करता, कुछ नहीं करता। ये उनको खुश मार खाता है उनसे और उनको वो हस्बैंड देता है जो वो चाहती है, जैसा वो चाहती है कि उनका हस्बैंड हो वैसा ये बन जाता है।
मार खाता है उनसे,
तो इसके नज़रिए से इसको लगता है कि यार मैं तो खुशियाँ दे रहा हूँ, मैंने गलत क्या किया। उसकी तकलीफ थी, उसकी लाइफ में प्रॉब्लम थी, हस्बैंड छोड़ के भाग गया था, मैं आया, मैंने मेरे वजह से आज वो खुश है और उसके बदले में अगर मैंने थोड़ा सा पैसा ले लिया तो तकलीफ क्यों हो रही?
अच्छा, ये एक चीज़ मुझे पूछनी है कि जिस तरह की आप फिल्में बनाते हैं या जिस तरह की जनरली आपने बाय एंड लार्ज फिल्म्स की हैं, तो हम दर्शकों का एक ओपिनियन बन जाता है कि प्रकाश जी हैं तो थोड़े से सीरियस किस्म की उनकी एक पर्सनालिटी होगी, अरशद हैं तो he will be full of comedy. क्या इससे परे आपकी जो छवि बनी हुई है हम दर्शकों के लिए, इससे परे आप कुछ और हैं या यही है?
नहीं, बिल्कुल अलग है। Like I think Prakash ji का सेंस ऑफ ह्यूमर काफ़ी ज़बरदस्त है एंड वो exactly, and I think मैं I have got a sense of humour but I think I am pretty normal guy.
वो I got a taste of it.
I am not what you see in the film. नहीं, not like that, I am normal.
और प्रकाश जी आप?
मेरे बारे में तो गलतफहमियां ही गलतफहमियां फैली हुई हैं।
<laughs> थोड़ा कुछ आप उन्हें दूर करना चाहेंगे?
मैं क्या उसको
कि क्या क्या दूर करूं, कितनों को दूर करूं?
बट आप वाकई में ऐसे आई थिंक आप बेटर इसका जवाब दे पाएंगे। मतलब प्रकाश जी के साथ आपने काम किया तो the line of work that he has done, the kind of respect he has in the industry, और ऑफ कोर्स कंट्रोवर्सी के फेवरेट चाइल्ड जैसे मैंने शुरू में कहा था वो भी रहे, तो आपको लगा कि नहीं ये बंदे तो बहुत डिफरेंट है जो इनकी इमेज बनी हुई है?
हंड्रेड परसेंट मुझे भी लगा था बहुत सीरियस है and the thing is he serious about his work, you know, which is a good thing. And because जैसे आपने कहा जिस तरह के सिनेमा करते हैं तो ऐसा लगता है जस्ट because ये सीरियस कर रहे हैं तो गंभीर होंगे, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है। एंड I मुझे ऐसे तो मेरे साथ मुझे नहीं लगा। मेरा जो थॉट प्रोसेस आम लोगों की तरह वो भी मेरा टूट गया था when I met him, और जब बातें होने लगी और फिर एक दो बड़े बड़े ज़बरदस्त फट्टे इन्होंने मारे, फट्टे मारे, तो मैंने वो फर्स्ट क्लास देखो
ओके, अच्छा, talking about the film, Disha आपकी बेटी प्रोड्यूस उन्होंने की है, तो you feel like a proud father today?
Absolutely, I mean इतना बड़ा कौन मेरे साथ किया उसने, <laughs> इतना बड़ा फ्रॉड, और पता पता भी नहीं चला, तो मैं इस मेरे से बड़ा प्राउड और कौन हो सकता है?
ना। फिर सबसे बड़ी फ्रॉड वही है,
बट जब फिल्म इंशाल्लाह चल जाएगी, उसके रिटर्न्स जब आएंगे, तो फिर कहाँ आप कौन होंगे?
तुम्हारे मुंह में घी शक्कर।
फिर तो को, फिर तुम्हारे मुंह में घी शक्कर, भगवान करे ऐसा हो जाए।
उसकी दुकान चल पड़े, बढ़िया है।
अच्छा, एक एक चीज़ है कि आप लोगों की जो लाइफ है काफ़ी इंस्पिरेशनल रही। आप दोनों ने अपने करियर की शुरुआत काफ़ी उतार चढ़ाव देखे और फिर भी डटे रहे अपने सपने को पूरा करने के लिए। You went through a lot दोनों ही अपनी इंडिविजुअल लाइफ्स में। आज की जो जनरेशन है सपने लेती है लेकिन उनको जी नहीं पाती है क्योंकि कहीं बीच में सर्कमस्टांसेस की वजह से हार जाते हैं। वन uh, मैसेज जो हमारे माध्यम से आप उन्हें अपनी लाइफ के बेसिस पे देना चाहेंगे, पहले आप प्रकाश जी।
मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि सपने देखो, खुली आंखों से देखो, जम के देखो और उनके लिए थोड़ा सा काम करते रहो, थोड़ी मेहनत करते रहो, सपने पूरे होंगे।
जी अरशद आप।
जितनी जो आई थिंक नई जनरेशन, मेरा मैंने एक आध बार बोला भी था लोगों को कि आपका इंटेंशन जो है ना वो सही होना चाहिए। अक्सर लोग आते हैं कोई और रीज़न के लिए, वो एक्टर बनने नहीं आते, वो आते हैं बिकॉज उसके साथ एक लाइफस्टाइल जुड़ी होती है, एक फेम, फॉर्च्यून, ये सब चीज़ जुड़ी होती है और वो ज़्यादा दिखाई देता है और जो मेहनत है वो कम दिखाई देती है। ये नहीं होना चाहिए। अगर आप सिर्फ और फोकस माइंड से आप आए हैं एक्टर बनने के लिए, you want to be an actor, आप सिर्फ उस पर कॉन्सेंट्रेट कीजिए and rest everything will follow, you know. So I think ये दो चीज़ में मेरे एडवाइस है कि फ़र्क ना करें, concentrate on acting, that is the priority.
Okay okay. अच्छा, एक सवाल है कि आजकल बहुत सारे हिट जो गाने रहे हैं गुजरे ज़माने में उनको फिर से रीमेक किया जा रहा है। Chamma Chamma आपकी फिल्म में भी है। सो, एक चैलेंज था कि भाई वो तो इतना हिट गाना अपने आप में रहा है, उसको वापस से रिक्रिएट करना, वाज इट चैलेंजिंग कि सिमिलर ना लगे, इसमें कुछ अपना अलग तड़का हमने डालना है?
I think I mean मैं तो उसका सवाल जवाब एक्चुअली नहीं दे पाऊँगा क्योंकि जो म्यूज़िक डायरेक्टर्स हैं जिन्होंने रिक्रिएट किया है they will answer you better, but I think hundred percent वो ये ज़रूर सोचते होंगे और ये टेंशन uh, उनके दिमाग में ज़रूर होती होगी कि ये गाना इतना बड़ा हिट रहा है, uh, नया जो बना है वो या तो इससे बड़ा हिट हो या कम से कम उतना उस, उस तक उतना हो, उससे कम ना हो। ये सोच तो I am sure हर बंदा जो रिक्रिएट कर रहा है गाना वो सोचता होगा। सो यस, वो फियर तो हमेशा रहेगा।
ओके, अच्छा, टॉकिंग ऑफ फियर, एक एक्टर को और डायरेक्टर प्रोड्यूसर को एक फियर हमेशा रहता है फिल्म रिलीज जब होने वाली है कि भाई हमने इतनी मेहनत उसके पीछे की है, दर्शकों को वो मेहनत बस दिख जाए, तो अभी वो जिटर्स वो फियर्स हैं आप में?
हंड्रेड परसेंट है। मतलब हम आ, अपनी मेहनत करते हैं, अपना काम करते हैं, अपने हिसाब से चीज़ों को सजाते हैं और फिर दर्शक के सामने रखते हैं, इस उम्मीद से रखते हैं कि जितना एंजॉय हमने किया है वो उतना एंजॉय वो भी करें और आस लगाए रहते हैं कि उनको अप्रिसिएशन मिलेगा इस काम का। मिल जाता है तो बड़ी खुशी होती है और कभी-कभी नहीं मिलता है तो फिर और ज़ोर लगा करके फिर अगली बार काम करने की कोशिश करते हैं।
Arshad, your take on it?
Absolutely, exactly what you said. Uh, her bar you work in a film and uh, आप आई मीन आप कोई एक कोई फिल्म ऐसे नहीं ये सोच के करता कि ये नहीं चले। It's a lot of hard work, lot of dreams, hopes and aspirations and everything is involved in a film when you're working on it, uh, and you want people to like it, you know, you really want people to like it, um, and sometimes they don't, uh, for various reasons, which is fine. So, but like I always say, I said your, your hits and your flops should not alter your personality. I think वो ज़रूरी है। Uh, आपको अगर ढेर सारी हिट मिलके आपको गुरूर नहीं आना चाहिए, और अगर आपकी ढेर सारी फ्लॉप हो तो आपको मायूस नहीं होना चाहिए। I think you have to take it, accept it, absorb it and work again.
चलिए, on that note thank you very much. और हम तो यही उम्मीद करेंगे कि आपके हाथ निराशा ना लगे जब फिल्म रिलीज हो और जिस तरह का उसे रिस्पॉन्स मिले और जो मेहनत हुई है वो दर्शकों को ज़रूर नजर आए।
Thank you.
तो उम्मीद यही करेंगे 18 जनवरी ही नहीं, उसके बाद भी जब भी आपको मौका मिले अपने आस पड़ोस के सिनेमा घर में या थोड़ा दूर भी जाना पड़े तो जाइए, क्योंकि अरशद ने कहा है, प्रकाश जी ने कहा है कि फिल्म जब देखेंगे आप तो हंसेंगे ज़रूर और थोड़ी देर के लिए ही सही ज़िंदगी के जो तनाव हैं उनको भूल जाएंगे, जो कौन नहीं चाहता।
अठारह अठारह जनवरी को।
तो फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन बाकी की खबरों के लिए जुड़े रहिए पंजाब केसरी और navodaya times के साथ में। नमस्कार।